RBI की guidelines की blatant violation कर रहा है State Bank of India मैं इस समय डोडा में हूँ और यह मेरे पीछे आप SBI का ATM देख सकते हैं इसी तरीके से डोडा में SBI के और भी ATM हैं लेकिन उन ATM में एक दिक्कत है कि वहाँ आप cash निकालने जाते तो जरूर हैं लेकिन cash वहाँ लोगों को मिलती नहीं है हम cash निकाले cash वहाँ पर मौजूद नहीं होता और ATM आप देख सकते हैं कि कोशिश की जा रही है उसके बाद card लेकर निराश होकर जो customer है bank के उन्हें यहां से वापिस जाना पड़ता है RBI ने recently guidelines निकाल थी जिनमें ये कहा था कि क्या आप से जाना जाओं क्या हुआ cash नहीं है उदर ऐसे होता है या ऐसे भी नहीं होता है आपने सुना कि cash निकालने के लिए गए थे ATM में cash नहीं है हाला कि RBI की जो guidelines है उनका ये कहना है कि अगर आपका cash ATM में कुछ देर के लिए नहीं होता है आपने उसकी पूरी report बनानी है कि कितनी बार आपके ATM में cash आउट रहा है कितनी देर तक आप cash available नहीं रहा है आपने कितना समय लिया उसे refill करने में और अगर देखने को ये मिलता है audit report में कि जादा तर आपके ATM में cash नहीं रहा है लोगों को सफर करना पड़ा है इस की वज़ा से क्यूंकि cash ATM में नहीं था तो उसके लिए banks को fine भी किया जाएगा ऐसा RBI का कहना था लेकिन इन guidelines का ऐसा लगता है कि मजाग बना के रखा हुआ है SBI ने खास ओर पर डोड़ा में यहां के जो locals हैं वो भी यहीं बताते हैं कि किस्मत है आपकी कि अगर आप ATM में जाएं और वहाँ पर आपको cash देखने को मिले जादतर यही होता है कि आप ATM में जाते हैं अपना कार्ड लेकर उमीद के साथ कि आप cash निकालेंगे लेकिन mostly वहाँ पर cash available नहीं होता और यह हाल केवल एक दो ATM का ही नहीं बलकि majority जो डोड़ा में देखने को मिल रहे हैं उसалась तबी में यही हाल है कि आप cash निकालने के लिए जाते हैं और cash वहाँ पर मुझाना पर मौजूद ही नहीं होता है की नहीं होता है जादतर नहीं होता है कभी-कभी होता है पूछांगे निकल्ड हम जुनी कुछ से निकले कोई मुषे मृर्इट होता है यह उस्पिटल में जाना यह इसमें कुछ नहीं होता है कभी कंवेडी कीमिक क्या की कि आप छानिया में किसर आता है कि यहांवाइन को नहीं कि आते हैं कि डोड़ा के युद्ध के साथ कि बैंकिंग का सबसे कोब अगर सपोर्ट कोई होता है तो वो कस्टोमर होतें और आप अपने customer को proper service नहीं दे पा रहे हैं साथ ही में RBI की guidelines की भी violation कर रहे हैं तो ज़रूरी है आप तक ये द्रिश्य पहुंचाना कि आपने ATM तो यहाँ पर खोले हैं लेकिन जब इन ATM का इस्तमाल ही कोई नहीं कर पा रहा तो इसका फाइदा आखिर क्या